नमस्ते, स्वागत है आपका Bhagwat Gita अध्ययन में, जहाँ Bhagwat Gita के माध्यम से हम अपने मन को समझने का प्रयत्न करते हैं और अपना और दूसरे का जीवन सुंदर बनाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं गुरु ब्रह्मा से। हाथ जोड़ लीजिए, टेक अ डीप ब्रेथ। गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः, गुरुर् साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। तो हम एक रिकैप लेते हैं। रिकैप में हम थोड़ा पहले के वर्सेस को चैंट करेंगे। न कर्मणामनारम्भान् नैष्कर्यं पुरुषोऽश्नुते, न च सन्न्यासनादेव सिद्धिं समधिगच्छति। न हि श-, कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्मकृत्, कार्यते ह्यवशः कर्म सर्वः प्रकृतिजैर्गुणैः। कर्मेन्द्रियाणि संयम्य न आसते मनसा स्मरन्, इन्द्रियार्थान् विमूढात्मा मिथ्याचारः स उच्यते। यस्तिव इन्द्रियाणि मनसा नियम्यारभतेऽर्जुन, कर्मेन्द्रियः कर्मयोगम् असक्तः स विशिष्यते। हाँ, तो याद रहे आपको कि Ch 3 स्टार्ट होता है अर्जुन के क्वेश्चन से कि भगवान क्या श्रेष्ठ है, कर्मयोग या ज्ञान योग। एंड भगवान ने अर्जुन को समझाया था कि for higher meditation the mind has to be prepared, आपका मन प्रिपेयर्ड होना चाहिए टू रिसीव that ज्ञान, है ना। ज्ञान को पाने का रास्ता कर्म से ही आता है। सो, इसमें बेसिकली भगवान ने पहले बनाने, बताने का प्रयत्न किया था कि don't escape from the life in the name of spirituality, है ना। लोग योगा रिट्रीट पे जाते हैं, वापस आने का नाम नहीं लेते हैं क्योंकि उनको वहीं पे बहुत अच्छा लगने लगता है, क्योंकि घर के माहौल में कई बार पीस नहीं मिलता है ना। And you don't want the camp to end. The same problem goes at office, home, wherever you go, the problem goes with you. So problem are not because of life itself, problem are because of your mind. ये Bhagwat Gita से हमको पढ़ने से पता चलता है। सो, उसके भागने से कुछ नहीं होगा। Let's not run away from our problems, okay? कि अरे वहाँ कैंप में इतना पीसफुल था, अभी देखो कैसा हो गया घर आते ही। क्योंकि हमारी ये नेचुरल टेंडेंसी रहती है वर्ल्ड को एस्केप करने की, है ना। जब प्रॉब्लम टू मच हो जाता है, when, uh, we want a peace of mind, हम चाहते हैं कि भाग जाए यहाँ से, है ना, कहीं भी जाके थोड़ी शांति मिल जाए।
Lot of people go to Himalayas है ना, पहाड़ पे चले जाते हैं, सोचते हैं कि वहाँ पे किसी आश्रम में चले जाएँगे, वर्ल्ड को छोड़ देंगे, दुनिया से दूर, और हमको उससे अपना पर्पस मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन भगवान बोलते हैं कि let's remain in the world, face the challenges, and दुनिया से ही हमको सीखने को मिलता है ना। जैसे पिछले बार मैंने बोला था कि दुनिया एक माँ के गर्भ जैसा है, आपको यहाँ पे रहना है, इसी में ग्रो होना है, इसी से सीखना है, because this is essential for your growth. जैसे फ्रूट होता है, फ्रूट सिर्फ पेड़ पे ही उसका ग्रोथ हो सकता है, उसको पेड़ से निकाल दीजिए तो वो ग्रोथ नहीं होगा उसका, वहीं रुक जाएगा, है ना। और जब जो फल रहता है, जब वो राइप हो जाता है, पूरी तरह पक चुका होता है, अपने आप ही डिटैच हो जाता है ना। So it's natural progression of the mind. तो कहीं भी परिवार को छोड़ के जाने के लिए जल्दी नहीं करनी है, यहीं रह के कर्म क्षेत्र में ही मोक्ष पाना है। हम्म तो मुझे मुझ पे किसी ने कमेंट किया था कभी कि मैं कहीं आश्रम तो नहीं चली जाऊँगी, है ना। उनका इंटेंशन शायद गलत नहीं था, लेकिन उन्होंने शायद Bhagwat Gita समझी नहीं होगी। तो कृष्ण भी अर्जुन को संन्यास की दीक्षा नहीं दे रहे हैं, है ना। वो बोल रहे हैं कि यहीं पे रहो, अपनी ड्यूटी करो, हम्म युद्ध करो। तो गीता पढ़ने वाले अपने कर्म क्षेत्र को छोड़ के कहीं नहीं जाते हैं। इनफैक्ट दूसरों से बेटर ड्यूटी करते हैं, कई बार ऐसा भी होता है, क्योंकि वो अपना भी ध्यान रखते हैं और आसपास के लोगों का भी ध्यान रखते हैं। तो जैसे एक पत्थर होता है ना, उस पे पानी की धार पड़ पड़ के पड़ पड़ के हमारा मन भी संसार में रह रह के रह रह के पूरा स्मूथ हो जाता है। तो वो रगड़ खाना कई बार इंपॉर्टेंट होता है संसार के लोगों से, तो इसीलिए छोड़ के कहीं नहीं जाना है। यही कृष्ण समझाने का प्रयास कर रहे हैं अर्जुन को। तो आगे के श्लोक देखते हैं। नंबर आठ, नियतं कुरु कर्म त्वं, नियतं कुरु कर्म त्वं, कर्म ज्यायो ह्यकर्मणः, शरीरयात्रापि च ते, शरीरयात्रापि च ते, न प्रसिद्धयेद कर्मणः, न प्रसिद्धयेत कर्मणः। हाँ, नियतम, नियतम मतलब जो हमारी नित्य ड्यूटीज होती है, which we have to perform, you must perform Arjuna. Arjun को बोलते हैं जो आपके नित्य कर्म होते हैं, हमने तीन कर्म देखे थे ना, नित्य कर्म होते हैं, नैमित्तिक कर्म होते हैं। नियत कर्म जो है आपको करना ही है। The duties that are ordained upon you, you must do it. सबके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ना। उसी तरह डेली अपना रिचुअल्स करना है, वो भी इंपॉर्टेंट है स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए। ओके, इवन मेरे गुरुजी बोलते हैं कि to seek spiritual growth is also your responsibility. कभी आपने ऐसा सोचा है लाइफ के बारे में या रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में कि स्पिरिचुअल ग्रोथ भी हमारी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? जैसे हमको शरीर को साफ करना है, मन को साफ करना है, स्पिरिचुअल ग्रोथ भी हमारी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि हमको धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये चार पुरुषार्थ दिए हुए हैं।
So those people who fail to pursue spiritual growth in this lifetime, the whole life sometimes becomes a big failure. ऐसा भी होता है। हुँ? और भगवान बोलते हैं because action is always better than inaction even for the maintenance of the body हम बिना एक्शन लिए रह नहीं सकते हैं। Okay so there two types of lifestyle दो लाइफस्टाइल होता है, एक लाइफस्टाइल संन्यासी का होता है और एक गृहस्थ का होता है। देखिए आपको क्या सूट करता है हाँ? फॉर ए संन्यासी का लाइफ भी कोई आसान नहीं होता। उनको बाहर जाके भिक्षा मांगनी पड़ती है। The bare minimum you have to do है ना? But sannyasi has to have an attitude of karma yoga. ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो भिक्षा लेने गया और बोला, अरे क्या मिल गया मुझे, कुछ अच्छा खाने को नहीं मिला। If he just thinks that sannyas is his job तो वो उसमें भी कर्मयोगी नहीं बन पाएगा, भले ही फ़िज़िकल रूप से संन्यास ले ले। वो होप कहेगा अच्छा आज काश मुझे कल टेस्टी खाना मिले, आज तो पता नहीं ऐसे ही दाल चावल मिल गया। या फिर वो एक जगह का गॉसिप दूसरे जगह ट्रांसफ़र करेगा, भिक्षा लेते लेते। तो ऐसे भी लोग होते हैं जो बाहर से संन्यासी देखते हैं, अंदर से जिज्ञासु होते हैं या फिर कर्मी होते हैं। तो भगवान बोल रहे हैं कि जो भी हमारा नित्य कर्म है उसे कभी नहीं भागना चाहिए because action is always better than inaction superior है हमेशा। कभी हाथ पे हाथ धरे बैठना नहीं है। देखिए आपकी ड्यूटी आपको क्या कॉल कर रही है जॉब में, आपके घर में, समाज में, नेशन में, जहाँ भी आपकी ड्यूटी आपको फिट करती है वहाँ पे अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दीजिए, क्योंकि आप उसके बिना रह नहीं पाएँगे। और वही रास्ता है, कर्मयोग का रास्ता है ज्ञान मार्ग के लिए, ठीक है? तो नियतम कर्म कुरु कर्मत्वम, वो करना ही है। It's like all भगवान आपको कमांड कर रहे हैं कि आपको अपने डेली ड्यूटीज़ करना ही करना है, उसको छोड़ के आप कहीं पीस नहीं मिलेगा। नेक्स्ट देखते हैं नंबर नौ। यज्ञार्थात् कर्मणो न यत्र, यज्ञार्थात् कर्मणोऽन्यत्र, लोकोऽयं कर्म बन्धनम् लोकोऽयं कर्म बन्धनः तदर्थं कर्म कौन्तेय, तदर्थं कर्म कौन्तेय, मुक्तसङ्गः समाचर, मुक्तसङ्गः समाचर। हम्म यज्ञार्थ, यज्ञ की भावना यहाँ पे डिस्क्राइब की हुई है। एक्चुअली ये जो वर्स है चैप्टर Ch 3 का नंबर नौ, ये पूरा क्रक्स ऑफ़ कर्म योगा है। इसको आप समझ जाएँगे तो आपको कर्म योगा का काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा। यहाँ पे यज्ञ की भावना को डिस्क्राइब किया गया है। तो पहले लाइन में देखिए, except the action done as a sacrifice, मतलब यज्ञ की भावना से किया हुआ कर्म, उसके बिना, हम्म लोकोयम कर्म बंधना, अगर उसकी भावना के बिना, यज्ञ की भावना के बिना आप कोई भी कर्म करते हैं वो आपको कर्म बंधन में बांधता है। हम्म वो हम सब सबका मीनिंग समझेंगे।
इसीलिए अर्जुन की जो कर्म करना है yagya bhavna से ही कर्म करना है, ओके? और वो कर्म विदाउट एनी अटैचमेंट करना है, मुक्त संग रह के करना है, ओके? फ्री फ्रॉम अटैचमेंट, समाचर perform, you have to perform that action freeing from all the attachments. तो अभी हम देखते हैं इसका डिटेल्स। सो ये टर्निंग पॉइंट है, शिफ्ट ऑफ डायरेक्शन है, एक्चुअली सेम टॉपिक है बट अ न्यू पैकेज समझ सकते हैं। ये वर्स जैसे मैंने बोला समरी ऑफ कर्म योगा है, सेकेंड लाइन से आरंभ करते हैं, हाँ, फिर बाद में फर्स्ट लाइन पे आएँगे। तो अयम लोकः, इन this world, ये दुनिया में सारे लोग कर्म से बाउंड हैं, मतलब सब कर्म में फंसे हुए हैं। मतलब क्या है, जैसे आप कोई भी कर्म करते हैं आपको उसका रिजल्ट मिलना ही है। जैसे एक कर्म किया आपने, it's like action and reaction, जो न्यूटन ने बोला था एग्जैक्टली वही है। आप कोई कर्म करते हैं उसका आपको रिजल्ट मिलना ही मिलना है, चाहे आप पुण्य कर्म करते हैं या पाप कर्म करते हैं, उससे आप बच नहीं सकते, ठीक है। सो अभी जो आप एक्शन कर रहे हैं उसका रिजल्ट आपको फ्यूचर लाइफ में आने वाला है या इसी लाइफ में बाद में आने वाला है। सो, उसका ये मतलब है कर्म बंधन। कोई भी कर्म आपको बाँध देती है to experience that fruits of your karma, उसका फल आपको मिलेगा ही मिलेगा। Who cares about the next life, इसी लाइफ में देखते हैं। This another kind of karma bandhan also that affects you every day, okay. क्या होता है कि हम उसको उसको टारगेट करते हैं, अगले लाइफ का नहीं सोचते हैं कि कर्म करेंगे और नेक्स्ट लाइफ में फलित होगा, इसी लाइफ का सोचते हैं। तो जैसे हम कुछ भी काम करते हैं, we expect a result, correct? सब एक्सपेक्ट करते हैं रिजल्ट, नेचुरल है। Getting attach to the result is the main problem. For example, आप कार स्टार्ट करते हैं, की डालते हैं, कार स्टार्ट नहीं होती है, गुस्सा आता है, फ्रस्ट्रेशन होता है। तो इसी तरह अगर कार स्टार्ट नहीं हुई, उसी तरह आपकी मन की शांति अगर भंग होती है, तो उसी तरह सोचिए कि आपके मन की शांति किन किन लोगों पे और किन किन परिस्थितियों पे निर्भर करती है। हम्म, हजार चीज हो सकते हैं, राइट? मौसम अच्छा नहीं हुआ, कोई अच्छे से बात नहीं किया, if someone doesn't understand you, कोई मुझे समझता नहीं है, हाँ, कितना फ्रस्ट्रेशन आता है। कोई क्यों आपको समझे, पहले वो अपने आप को समझ लें तो बहुत बड़ी बात है, है ना। योगा क्लास नहीं आ पाते हैं बहुत लोग, क्यों? कुछ ना कुछ काम रहता है और इम्पोर्टेंट काम रहता है। अपने सेल्फ केयर के लिए भी टाइम नहीं निकाल पाना कितना बड़ा कर्म बंधन है, है ना। बहुत लोग बड़ा बड़ा डोनेशन देते हैं, पेपर में नाम आता है उसको देख के खुश हो जाते हैं, वो पेपर में नाम आने के लिए ही शायद डोनेशन देते हैं, या फेसबुक में पिक्चर पोस्ट करते हैं, इंस्टाग्राम में पोस्ट करते हैं, तो देखते हैं कितने लोग ने लाइक किया, कोई लाइक किया कि नहीं किया, नहीं किया तो क्यों नहीं किया, नंबर्स कितने हैं, उसमें फ्रस्ट्रेशन आ सकता है, है ना। मेरे गुरुजी बोलते हैं कि मंदिर में कुछ लोग वॉलंटियर करते हैं तो वो सामने ही रहना चाहते हैं, पीछे का काम नहीं करना चाहते हैं, ताकि वो दिखा सके लोगों को कि वो वॉलंटियर कर रहे हैं, शुभ काम कर रहे हैं, है ना। गंदा काम कोई नहीं करना चाहता, झाड़ू पोछा का सब सामने बैठ के सर्व करना चाहते हैं, ऐसे भी लोग होते हैं। कोई आपके सबॉर्डिनेट है या जूनियर है, कुछ बॉसेस होते हैं, वो उसके काम की सराहना उनको नहीं देते हैं, उनके काम को अपने ऊपर लगा लेते हैं, है ना, और क्रेडिट ले लेते हैं। ये भी एक टाइप का कर्म बंधन है।
अगर हमारे बारे में कोई कुछ गलत बोलता है या कुछ बोलता है कि तुमको ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए, तो हम फट से एक्सप्लेनेशन देना शुरू कर देते हैं, क्योंकि हमको लगता है हम चुप रहेंगे तो जो वो बोल रहा है, जो बोल रहा है वो सच हो जाएगा और हम नीचे हो जाएँगे। Okay, but most of the time ऐसा होता है कि आप अपना कितना भी पक्ष रख लो, कितना भी एक्सप्लेनेशन दे दो, सामने वाला जो आपके बारे में धारणा बनाया है वही रहेगी, उसमें कुछ विशेष परिवर्तन नहीं होना है। ओके, कोई कुछ बोल रहा है और हम चुप रहें, इसका कतई मतलब नहीं है कि आप नहीं बोले। आप बोले बट देख के बोलिए, उस बोलने का कोई प्रभाव पड़ रहा है कि नहीं, और वो जो आपका बोलना है वो आपको ईगो से आ रहा है, मन शांत से आ रहा है या ईगो से आ रहा है, हम्म, वो उस बात का ध्यान रखिए, ठीक है। सो कर्म योग की साधना करनी पड़ सकती है। तो कर्म बंधन इसी तरह हो जाता है कि हम बंधन में उलझे रहते हैं, है ना। तो लेकिन भगवान ने इस कर्म को ही मुक्ति का मार्ग दिया है और वो धीरे धीरे पता चलेगा कैसे दिया है। तो यज्ञ की भावना यहाँ और विस्तृत रूप से हम जानेंगे अगले श्लोक में। इसमें हम पहले लाइन को तो हमने देख लिया। सो यज्ञ की भावना क्या होती है, तो उसके पहले हम पहले कर्म बंधन को जानते हैं और थोड़ा डिटेल्स में थोड़ा देखते हैं कर्म बंधन क्या होता है। हम्म, हम कर्म क्यों करते हैं? हम कर्म करते हैं सुख के लिए। सभी लोग कर्म कर रहे हैं सुख के लिए, है ना, हैप्पीनेस के लिए। We all want happiness and peace of mind, okay. लेकिन हम कब तक सुख चाहते हैं? हम सुख चाहते हैं अनंत काल तक के लिए, है ना, forever. We don't want a short term happiness. और हम असीम सुख चाहते हैं, मतलब हम बहुत सारा सुख चाहते हैं। ऐसा भी नहीं कि थोड़ा सुख मिल जाए थोड़ा दुख मिल जाए, इसके लिए भी हम नहीं काम करते हैं। हम बहुत ज्यादा सुख चाहते हैं, असीम, जिसकी कोई सीमा नहीं हो। हम्म, मनचाही वस्तु पे आ, मिलने पे मन प्रसन्न होता है, और उस वस्तु को अगर हम प्राप्त कर लें तो मन प्रसन्न होता है। और उसको वस्तु को प्राप्त करने के लिए हमने मेहनत की है, यत्न किया है, ये हमारे दिमाग में फिट है, ठीक है। जैसे सपोज एक स्टूडेंट है, हम्म, उसको एक पर्टिकुलर मार्क्स चाहिए, तो वो उसके लिए मेहनत करता है, फिर उसको पर्टिकुलर मान लो नाइन्टी परसेंट आ गया, तो वो उसका मन प्रसन्न हो जाता है। तो इससे उसके मन में क्या धारणा बैठती है, ये हम धारणा बचपन से डेवलप करते हैं कि हम मेहनत करते हैं, हमारे डिजायर्ड ऑब्जेक्ट हमको मिलते हैं, either it can be a job और students getting a good marks, फिर हमको सुख की प्राप्ति होती है, we get happiness. तो ये हमने एक इक्वेशन बना लिया है लाइफ का, और इसी तरह हम दुनिया में कार्य करते हैं। हम्म, यही, यदि यही आपकी खुशी का इक्वेशन है, तो फिर क्यों दुनिया में इतना स्ट्रेस एंजाइटी बढ़ रहा है? क्योंकि कब सब लोग मेहनत करते हैं, काफी लोग को मिल जाता है जो चाहिए, लेकिन हमने देखा है कि बहुत सारे सक्सेसफुल लोग जिनको अच्छा मार्क्स मिल गया, अच्छे जॉब मिल गए, फिर भी उनको स्ट्रेस होता है। तो हमको ये थोड़ा विश्लेषण करना पड़ेगा, इंट्रोस्पेक्शन करना पड़ेगा कि हमारा ये जो इक्वेशन है ये कहाँ गलत हो रहा है, है ना। ऊपरी स्तर पे, सरफेस लेवल पे तो ये बहुत अच्छा दिखता है कि हम मेहनत करते हैं, हमको ये मिल जाता है, गाड़ी मिल जाती है, घर मिल जाता है, फिर हम उससे सुखी हो जाते हैं। बट डीप विदिन हमको एनालाइज करना पड़ेगा कि यह इक्वेशन ये वास्तव में सही है या कुछ इसमें गड़बड़ है। सो let's see.
तो ये हमारा इक्वेशन था। हम्म लेकिन कर्म कोई भी हम करते हैं तो उसकी एक सीमित होता है कर्म, क्योंकि हम बहुत काम तो नहीं कर सकते, हम सीमित काम ही करते हैं, जैसे पढ़ाई के लिए पढ़ाई करते हैं तो वो कोई भी क्रिया सीमित ही होती है, अनंत नहीं होती है। हम्म ओके? कर्ता की क्षमता जो होती है, जो करने वाला होता है, उसकी भी सीमित होती है, सबका इंटेलिजेंस बराबर नहीं होता है है ना? वो भी लिमिटेड ही होता है। तो लिमिटेड जो मेहनत करता है, उसका लिमिटेड रिज़ल्ट भी आएगा, परिणाम भी लिमिटेड ही रहेगा, सीमित ही रहेगा। तो उस कार, कार्य से हमको सीमित ही सुख मिलेगा। ऐसा हम कभी सोचते नहीं है। वो सीमित होता है, कोई भी खुशी हमको मिलती है अच्छा जॉब मिलने से, अच्छे मार्क्स मिलने से, वो लिमिटेड होता है, शॉर्ट टर्म के लिए होता है। जबकि हमारा मन क्या चाहता है? हम असीमित सुख के लिए तरस रहे हैं, है ना? तो हम ये चक्कर में फंसे रहते हैं, कर्म, कर्मफल, सुख या दुख। ये एक तरह से विशियस साइकिल है जो कभी खत्म नहीं होने वाला है और हम इसी में जीवन अपना यापन करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं। फिर एक लेवल पे आके जब सब कुछ होता है, कई बार फ्रस्ट्रेशन आ जाता है कि सब कुछ भी है पर अंदर अंदर की शांति नहीं है। और इसी को बोलते हैं कर्म बंधन, है ना? अपने ही कर्मों में आदमी फंस जाता है। सेटिस्फैक्शन, इंटरनल सेटिस्फैक्शन मिसिंग होता है कई बार, क्योंकि हमने अपने स्पिरिचुअल ग्रोथ पे काम नहीं किया, सिर्फ़ अपनी खुशी बाहर के कर्मों पे ही निर्भर कर दिया। तो ये हमारा वापस equation, so limited action will give to limited result, ये हमने देखा। और सबसे इंपॉर्टेंट, इस बात की क्या गारंटी है कि आपका रिज़ल्ट जो आप मेहनत करें आपको मनचाहा फल मिल ही जाएगा? कोई गारंटी है? कोई गारंटी नहीं है। एक छात्र है जो आईआईटी पास करने की कोशिश कर रहा है, तो उसकी खुशी एक अनिश्चित परिणाम पे निर्भर करती है, which is not even guaranteed कि उसको आईआईटी में एडमिशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो उससे फिर क्या होता है? फिर चिंता, भय, स्ट्रेस, डिप्रेशन, यही बंधन है। हेल्पलेसली मैं चिंता किए जा रहा हूँ, मेरा रिज़ल्ट क्या आएगा, मुझे ये मिलेगा कि नहीं मिलेगा। मैं चिंता नहीं करना चाहता हूँ, बट मैं किए जा रहा हूँ, किए जा रहा हूँ, क्योंकि दुनिया में सब यही कर रहे हैं, मेरे आसपास के लोग भी यही कर रहे हैं, यही मेरे से एक्सपेक्ट भी कर रहे हैं। तो इसी को बोलते हैं कर्म बंधन। दुनिया में सब कुछ अनिश्चित है, आपका स्वास्थ्य अनिश्चित है, धन अनिश्चित है, आपके सगी संबंधी अनिश्चित हैं। तो मानसिक रूप से आप दूसरे पे निर्भर करते हैं तो आप कितने स्वतंत्र हैं, आप बंधन में है ना, यही कर्म बंधन है। हम्म ये क्या होता है, जैसे आपको रिज़ल्ट आता है, फिर आप उससे ना, जैसे रिज़ल्ट अच्छा फेवर में नहीं आया तो उससे द्वेष आ जाता है, मन में द्वेष आ जाता है। बहुत बार लोग ऐसे चीजों के एडिक्ट भी हो जाते हैं, जैसे कॉफी एडिक्शन हो गया। When you like, जब उससे राग होता है तो एडिक्शन हो जाता है, द्वेष आता है तो डिप्रेशन हो जाता है। So gradually your mind become slave of that coffee. So your repeated actions are simply based on your likes and dislikes, है ना? Because result is not sure and happiness also cannot be sure. तो राग और द्वेष आ जाता है डिजायरेबल और अनडिजायरेबल रिज़ल्ट पे, उससे फिर एडिक्शन या हेटेड होता है। Addiction is extreme liking towards that thing जो not necessary आपके लिए गुड हो। अच्छी भी चीज हो तो एडिक्शन किसी भी चीज के लिए अच्छी नहीं है, है ना?
सो एवरी एक्शन ग्रेजुअली जो हम इस तरह परफॉर्म करते हैं it's always based on raga and dvesha okay वो हमारी आइडेंटिटी बन जाती है ग्रेजुअली एंड हमारी आइडेंटिटी हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट होती है, जैसे and most of the problem happens because of this identity we create within our self for our self जैसे ओह I am a lazy person मेरे से तो ये होता ही नहीं है। मैं कभी फाइनेंस मैनेज नहीं कर सकता या मैं कभी पब्लिक स्पीकिंग नहीं कर सकता। I can not start a day with my without a coffee है ना? ऐसे बहुत सारे हम आइडेंटिटी अपने आप में क्रिएट करते रहते हैं कि मेरा तो कभी कुछ काम अच्छा है, होता ही नहीं है। या फिर कुछ लोग ऐसा भी सोचते हैं कि अरे मैं बहुत ज़्यादा खुश होऊँगा तो मेरा काम बिगड़ जाएगा। <laughs> ऐसा भी सोचते हैं ना। And unconsciously we are creating so much of karma bandhan on a daily basis getting bound to the world यही कर्म बंधन है। तो डेली लाइफ में सोचिए कि कुछ ऐसा आप जी रहे हैं क्या लाइफ ऐसा साइकिल में तो उससे बाहर आना है हमको। कर्म बंधन is very closely tied to identity we have created for our self ठीक है? अभी इसमें क्या बोला गया है? ईश्वर अर्पण बुद्धि हाँ? कंप्लीट सरेंडर सरेंडर टू ईश्वर बोला गया है। तो इसमें जो हमने ये देखा था, यज्ञार्थ कर्मणो यंत्र except for the action done as a sacrifice मतलब yagya की भावना के बिना कोई कर्म किया गया है, वो कर्म बंधन बन जाता है। yagya क्या है? ईश्वर अर्पण बुद्धि एक yagya बुद्धि है मतलब action done with the attitude of offering मतलब भगवान के लिए हम काम कर रहे हैं we are the employee of God okay so इसमें इस श्लोका में भगवान बोलते हैं कि yagya की भावना के बिना किया हुआ कोई भी काम ओके कर्म बंधन करता है, लेकिन yagya की भावना के साथ किया हुआ काम ईश्वर अर्पण बुद्धि है, वो आपको ऊपर अपलिफ्ट करता है। तो आजकल लोग जॉब पे इतना स्ट्रेस आउट क्यों हो जाते हैं? क्योंकि yagya भावना से काम नहीं करते, कई बार घंटे भरने के लिए करते हैं, मन से नहीं करते, सिर्फ़ पे चेक के लिए करते हैं। अगर आप सब लोग ऐसा सोच लें कि I am employee of भगवान, I am going there to help another human being, no matter आप कोई भी फ़ील्ड में हो, आप कोई इंडस्ट्री में काम करते हो, ट्रेड में काम करते हो, टीचर हो, डॉक्टर हो, कोई भी काम करें, वो पहले बोलते थे ना कृष्णा अर्पणम अस्तु, मतलब जो भी काम शुरू करने से पहले हम भगवान को पहले चढ़ाते हैं। क्यों? And don't take it literally, हम सच में भगवान को कुछ नहीं चढ़ाते, it's not a magic mantra, it's just an attitude कि एक दृष्टिकोण है कि हम कुछ भी करने से पहले हम भगवान के लिए कर रहे हैं, ऐसी भावना के साथ करें, नो मैटर क्या कर रहे हैं हम, we are trying to make another human being's life better, right? Even if आप किसी फैक्ट्री में काम करते हो, पैकेजिंग इंडस्ट्री में हो, या आप टीचर हो या डॉक्टर हो, आप एक ह्यूमन बीइंग को कुछ प्रोडक्ट दे रहे हैं, राइट? या ह्यूमन बीइंग से इंटरेक्ट कर रहे हैं। Even though your project manager, आपका जो टूल है या जो भी आप इस पे काम कर रहे हो प्रोजेक्ट पे, वो किसके लिए है?
पेड़ पौधों के लिए तो नहीं है, हो भी सकता है, बट अल्टीमेटली वो एक अनदर ह्यूमन बीइंग का लाइफ बेटर करने के लिए है, राइट? जो भी आप कर रहे हो, ये जूम भी जिसने बनाया है ना, कितने लोग का लाइफ चेंज हो गया इसके कारण। आप भोजन पका रहे हैं, ईमेल भेज रहे हैं, yagya की भावना से करना है, या ये वीडियो देख रहे हैं, क्यों देख रहे हैं? Start working as if I am nothing, I don't know anything, I want nothing. Every time puncture your ego, your identity. This way we become humble and grateful. हम सब कुछ भगवान के लिए कर रहे हैं, ओके? एंड जो भी हमारे पास एबिलिटीज भी है, जैसे आप बहुत अच्छे प्रोजेक्ट मैनेजर हैं या बहुत अच्छे डॉक्टर हैं या बहुत अच्छे टीचर हैं, where did that ability come from? It has come from Bhagwan, right? And tell Bhagwan every time कि भगवान मैं आपके कारण ही ये कर पा रहा हूँ। Make yourself nobody in your own eyes. इसका मतलब ये नहीं है कि आप कहीं इंटरव्यू देने गए हैं तो आप बोल दीजिए I am nobody, या रेज्यूमे पे लिख दीजिए I am nobody, ऐसा नहीं है। ये अंदरूनी भावना है, ये एक एटीट्यूड है अपने अंदर के लिए। बाहर जहाँ आपको प्रोजेक्ट करना है वहाँ करिए प्रोजेक्ट अपने आप को, है ना, दिखाइए अपना स्किल्स, बट अंदर वो भावना रखते हुए, वो फीलिंग रखते हुए, ये समझ की बात होती है। जैसे बोलते हैं ना, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, है ना, सारा कुछ ऐसे ही चीज है। इसको बोलते हैं ईश्वर अर्पण बुद्धि। हम्म, यही yagya बुद्धि होती है। इस दृष्टिकोण से अगर आप काम करेंगे तो आपका मन पूरी तरह परिवर्तित हो जाएगा, ओके? और आपके बीच और भगवान के बीच एक पहचान का भाव उत्पन्न होगा, एक रिलेशनशिप स्टार्ट हो जाएगा। You start identifying with God. And what happens when you start identifying with another entity, right? यहाँ ईश्वर कोई पर्सन तो है नहीं, तो आप जब भगवान के साथ ईश्वर अर्पण बुद्धि रखेंगे तो आ, क्या होगा, एक प्रेम उत्पन्न हो जाएगा आपके और भगवान के बीच में, ओके? तो जो ज्ञान होता है ना, ज्ञान का आधार है भक्ति, और भक्ति का आधार क्या है? प्रेम है। It's almost like a very devotional stage, जैसे एक टॉडलर को एक माँ के प्रति होता है, है ना। वो टॉडलर अपने माँ को एकदम बिल्कुल भगवान ही मानता है ना, क्योंकि उसको पता है ये एक लेडी है, वो आके मेरा सारा प्रॉब्लम सॉल्व करेगी। ऐसे एक छोटा बच्चा देखता है अपनी माँ को, that she is there for me. तो आपके और भगवान के बीच भी वो संबंध उत्पन्न होना शुरू हो जाएगा। That's how children love their parents, because parents are constantly providing for their kids, right? Similarly, if you identify with Bhagwan constantly, that Bhagwan is constantly giving you with everything, and Bhagwan is the only genuine provider, वही एक है ना, करता धरता है जो आपका, ऑटोमेटिकली जो है ना प्रेम आ जाएगा आपके अंदर। तो कर्मयोग भगवान से जान पहचान बढ़ने का एक मार्ग है, ऐसा समझ लीजिए, है ना। तो भगवान क्या कुछ एक्सपेक्ट करता है हमसे रिटर्न में? हम्म, बोलिए, सोचिए इसके बारे में।
पेरेंट्स क्या एक्सपेक्ट करते हैं बच्चे से जब वो उनके लिए सब कुछ करते हैं? Yes the answer is yes parents expect करते हैं कि बच्चा ओबीडियंट हो, है ना? अच्छे से पढ़ाई लिखाई करे, बात सुने मा, माता पिता की। तो भगवान भी हमसे कुछ एक्सपेक्ट करते हैं छोटा सा। क्या करते हैं एक्सपेक्ट कि हम धर्म के मार्ग पे चलें राइचियस पाथ पे राइट एक्शंस लें every moment of our life है ना? Because भगवान को पता है living a virtuous life is good for us वो हमारे लिए कर रहे हैं ऐसा एक्सपेक्टेशन अपने लिए नहीं कर रहे हैं। This is the attitude of yagya bhavna. हम्म। क्या प्रूफ है कि आपकी बुद्धि ईश्वर में अर्पित है? हम्म। ईश्वर अर्पण बुद्धि आपके पास है, इसका क्या प्रूफ है? सिंपल है, कहीं भी कुछ भी किए अच्छा किए, अगर अहंकार आता है जरा सा भी कि अरे मेरे हाथ से इतना अच्छा हो गया I am doing so good समझ लीजिए पूर्णतः समर्पण नहीं हुआ है ईश्वर अर्पण बुद्धि में। कुछ बुरा हुआ, परेशान हो गए, मेरे साथ ऐसा ही क्यों होता है, दुखी हो गए, तो भी ईश्वर अर्पण बुद्धि नहीं है आपके पास। सुख मिले, दुख मिले, भगवान को प्रेज करना है कि भगवान मेरे ही ग्रोथ के लिए आया है है ना? तो ईश्वर अर्पण बुद्धि में ये बोला गया है कि ये कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं कोई भी कार्य करने में, श्रद्धा, भक्ति, विनम्रता, हम्बल होना, कृतज्ञता, है ना, कृतज्ञ होना, कृतज्ञता की भावना होना, त्याग बुद्धि, मैं अपने लिए नहीं कर रहा हूँ, I am doing it for everybody, for betterment of everybody. शरणागति, शरणागति, समर्पण बहुत इंपॉर्टेंट है। ये छह, तो अपने अंदर ये छह इनकलकेट करिए। कुछ भी काम कर रहे हैं उसमें, भले आप भोजन पका रहे हैं, झाड़ू लगा रहे हैं, you know कुछ भी कर रहे हैं, बच्चों को देखभाल कर रहे हैं, बच्चों के थ्रू एक्चुअली आप भगवान को ये सब अर्पण कर रहे हैं, है ना। तो ये होता है yagya bhavna में रह के कार्य करना। प्रसाद बुद्धि, मुक्त संग समाचर। हम्म, तो प्रसाद बुद्धि क्या होती है? एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड। ओके, संग में फंसना नहीं है रिजल्ट के। मतलब क्या है इसका? परफॉर्म एक्शन विदाउट अटैचमेंट। मतलब हम अगर मंदिर जाते हैं, ठीक है, मान लो आरती के बाद कुछ प्रसाद मिलता है, हम थोड़ी ना एक्सपेक्ट करते हैं कि किशमिश मिलेगी या काजू मिलेगा, जो भी मिलता है उसको ग्रहण कर लेते हैं ना। पंडित जी को बोलते तो नहीं है कि नहीं मुझे काजू पसंद नहीं, मुझे किशमिश दे दो, नहीं करते ना ऐसा। क्यों? क्योंकि ऐसा सिखाया गया है बचपन से, जो भी प्रसाद मिले ग्रहण कर लो, राइट। हमेशा बोलते हैं कि पसंद नहीं है तो भी थोड़ा खा लो, हम अपने बच्चों को भी यही सिखाते हैं। इसको बोलते हैं प्रसाद बुद्धि से ग्रहण करना सब कुछ। कई बार ऐसा होता है ना कि हम अपने कठिन परिस्थितियों के लिए ईश्वर को दोष देने लगते हैं। आपको क्या लगता है ईश्वर कोई ऊपर बैठा हुआ व्यक्ति है जो आपका बुरा चाहता है, कि सोच रहा है कि ओ I don't like him, let me make his life difficult?
ऐसा कोई ऊपर बैठा हुआ ही नहीं है। ईश्वर को कर्म फल दाता बोलते हैं। मतलब जो हम किए हैं वही हमको वापस मिल रहा है, उसी को आपको प्रसाद, अपनी चीज को प्रसाद जैसा ग्रहण करना है। फॉर एग्जाम्पल मेरे हाथ में एक कुछ है, जैसे मान लीजिए ये, ये है, इसको मैं ड्रॉप करती हूँ ऐसे, तो ये नीचे ही गिरेगा, right? Okay, with the acceleration of 9.8 metre per second square. This rule of gravity. या फिर ऐसा बोल सकते हैं लॉ ऑफ नेचर है, या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं मैनिफेस्टेशन ऑफ ईश्वर है, because nature, प्रकृति is a manifestation of Ishwar. Same principle theory of karma में भी आता है। I got some result, I deserve it. ये एक साइंटिफिक पर्सपेक्टिव हो सकता है, थ्योरी ऑफ ग्रेविटी वगैरह, और ये आध्यात्मिक पर्सपेक्टिव है। हाँ, बस पर्सपेक्टिव का फर्क है, है दोनों सेम ही। हाँ, मैं कुछ गिराती हूँ तो ग्रेविटी के कारण नीचे जाता है, या फिर कुछ मुझे मेरे लाइफ में हुआ वो मेरे ही कारण हुआ है, वो समझना थ्योरी ऑफ कर्मा है। I got the result, I deserve it. Whatever is happening with me, I deserve it. We are talking about the same reality, same manifestation of Ishwar, whether it's gravity, whether it's karma. When we commit any action, वो रिजल्ट तो आना ही आना है। मैं से कोई डिस्कस कर रहा था कुछ दिन पहले, कुछ मतलब basically not discuss, I can say ranting कर रहा था कि मुझे ऐसे पेरेंट्स क्यों मिले, तो उनके हिसाब से उनके पेरेंट्स ने उनके लिए इनफ नहीं किया या उनको इनफ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में नहीं डाला, सिर्फ पढ़ाई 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 कराई। तो शायद वो अपने पेरेंट्स से खुश नहीं होंगे जैसे उन्होंने उनका लालन पालन किया। कई बच्चों को मैंने देखा है अपने पेरेंट्स को ब्लेम करते रहते हैं, उनको बहुत दुख होता है। तो ऐसे लोगों को मैं बोलती हूँ एक बात का हमेशा ध्यान रहे कि आपको अपने माँ का गर्भ भी अपने कर्मों के अनुसार ही मिला है। आप किस परिवार में जन्म लेंगे, किस समाज में जन्म लेंगे, किस देश में जन्म लेंगे, वो आप ही डिजर्व करते हैं। ये सब आपके प्रारब्ध कर्मों की ही बात है, फिर उसमें क्यों शोक मनाना है। बट सबसे अच्छी बात तो ये है कि आपके जो आगामी कर्मा है, जो आप अभी करने वाले हैं, वो तो आपके हाथ में है ना। चेंज कर दीजिए सब कुछ। लोगों को ब्लेम करने से तो आप क्या कर रहे हैं, आप वही वापस कर्म बंधन में जा रहे हैं, है ना। प्रसाद बुद्धि है कि नहीं आपके पास, कैसे पता चलेगा? जब कोई भी आप प्रोजेक्ट करते हैं या काम करते हैं, अगर उसका परिणाम उल्टा आता है, एक्सपेक्टेशन के विपरीत आता है, तो आपका मन कैसा फील होता है? विचलित होता है कि नहीं? माइंड डिस्टर्ब होता है कि नहीं? या माइंड डिस्टर्ब होता है तो कितनी जल्दी बाउंस बैक करता है? So a person who has a prasad buddhi, उसका माइंड ज्यादा डिस्टर्ब नहीं होगा। वो सोचेगा ठीक है, that's okay, let's see what can I make better, है ना, क्या मेरी गलती हुई जो मैं सुधार के बेटर करूँ नेक्स्ट टाइम, है ना। तो उस समय आप कर्म बंधन नहीं बना रहे हैं, you are learning from it and growing. ये भी एक yagya की भावना है, because एक कर्मयोगी को पता रहता है लिमिटेड एक्शन का लिमिटेड रिजल्ट आएगा, लिमिटेड हैप्पीनेस आएगा, तो उसकी हैप्पीनेस रिजल्ट पे डिपेंडेंट नहीं रहती है। So that's why there is no raga no dvesha. Hmm, यज्ञ में आप क्या करते हैं? यज्ञ में आप करते हैं, मैं अपनी तरफ से पूर्णतः प्रयास करूँगा, जो होना है भगवान की इच्छा, क्योंकि यज्ञ में हम ऐसे आहुति डालते हैं ना, फिर वो अग्नि में जाता है, उसके बाद तो हम उसको कुछ कर नहीं पाते ना, वो चला गया, क्योंकि भगवान की इच्छा है उसको जहाँ जाना है जाए। तो कर्मयोगी ऐसे काम करता है जैसे I am only an instrument in Bhagwan hand, no identification, no ego at all. And love is the basis for all the action, not fear और एंजाइटी। तो एक प्रेम की भावना से कोई भी कार्य करता है, वो रिजल्ट पे उसकी, उसका प्रेम या उसकी खुशी डिपेंडेंट नहीं रहती है। और शांत मन से ही श्रेष्ठ कर्म होते हैं। सुंदर मन सुंदर कर्म, ऐसा सिंपल हिसाब है। क्वालिटी ऑफ लाइफ भी आपकी इंप्रूव हो जाती है, ठीक है। So quality of a work done by a karmayogi, अगर आप बिजनेस ओनर हैं, एक जो कर्मयोगी होगा अगर आपका एम्प्लॉय, तो उसका क्वालिटी ऑफ जो वर्क प्रोड्यूस करेगा वो it will be much superior quality as oppose to just who is just karmi. Both material and spiritual success आता है कर्मयोगी बनने से, क्योंकि अच्छे कर्म का अच्छा ही फल होता है, है ना। लाइक लॉ ऑफ ग्रेविटी, कोई चीज फेंकेंगे नीचे ही जाएगा। तो इसीलिए हमारे इसमें ना पांच पंच महायज्ञ भी दिया हुआ है, ठीक है, उसको थोड़ा देखेंगे, क्योंकि हमारी ये फाइव फोल्ड ड्यूटीज है जो हमको सब लाइक बोलते हैं ना, जो नित्य कर्म में आते हैं, जो हमको ये करना ही है। तो उसमें पांच हमारे स्क्रिप्चर्स में दिया हुआ है, मैं सोच रही थी उसको भी थोड़ा टच बेस कर लेते हैं। पंच महायज्ञ बोलते हैं, फाइव फोल्ड ड्यूटीज बोलते हैं। सो, इसमें ना यज्ञ क्या भावना होता है, जब moment you receive anything from anyone, you have a duty towards that person, okay. तो duty is nothing but expressing your gratitude towards the source that has given you something. तो इसमें हमको भी वापस देना है। जैसे पहला होता है ब्रह्म यज्ञ, मतलब हमारी ड्यूटी है वेदा, स्क्रिप्चर्स, गीता, ये सब पढ़ना एक्चुअली हमारी ड्यूटीज है, ये सब लिखा हुआ है, ये हमारी पहली ड्यूटी है क्योंकि वहीं से सारा ज्ञान आया है। तो ये भले ही पांच हजार पुराना ग्रंथ हम पढ़ रहे हैं अभी, वी आर स्टिल स्टडिंग, क्योंकि it's about taming our own mind and it tells us कि हमको लाइफ कैसे धार्मिक तरीके से जीना है, राइचियस वे में जीना है। हमको Bhagwat Gita का उपहार देने के लिए कृष्ण अवतार का ये सबसे बड़ा योगदान था, है ना। और हमारे एंसेस्टर्स को प्रिजर्व करके रखे, इसमें कुछ तो अच्छा होगा, इतने साल से प्रिजर्व होके अभी भी हम पढ़ रहे हैं, है ना, because they found it useful. तो ब्रह्म यज्ञ, सो इसमें ब्रह्म, ब्रह्म, ब्राह्मण कौन है? A person who lives life on the teaching of Vedas, जो वैदिक तरीके से अपने जीवन को जीते हैं, वो ब्राह्मण है। Who is brahmachari? Those who live and walk in the path shown by Vedas. Simple definition है, वही ब्रह्मचारी है, और कोई मतलब नहीं है ब्रह्मचारी का। चरना मतलब गोइंग टुवर्ड्स, वॉकिंग। ब्राह्मण के तरफ जो हर, हर किसी का एक्शन उसी तरफ होता है डायरेक्टेड, वो ब्रह्मचारी है।
आजकल लोगों के पास टाइम नहीं है ये सब साधना करने के लिए, इंपॉर्टेंस नहीं देते। जो लोग शास्त्रों को समझते नहीं है, it's almost like आँखें बंद करके रास्ते पे चलने समान है। यदि आप उनसे कहिए भैया आँख खोल के चलो, तो बोलेंगे मेरे पास टाइम नहीं है आँख खोलने का। ऑलमोस्ट ऐसे ही है। आपको क्या लगता है ये डायबिटीज, थायराइड, ब्लड प्रेशर, ये सब जैसी बीमारियाँ जो क्रॉनिक बीमार डिजीजेस होती है क्यों बढ़ रही हैं? तो आप पूछ सकते हैं क्या गीता पढ़ने से ये सब बीमारी चली जाती है? हाँ, जा सकती है, क्योंकि आप जीवन में सही चुनाव करना सीख जाओगे। हम्म, आप yagya bhavna से सब काम करोगे, अपने शरीर का भी उसी तरह से yagya bhavna से ही कर्म, काम करोगे, है ना? क्योंकि गीता का जो ज्ञान है आपके मन पे पहले काम करता है और मन से ही एटी परसेंट ऑफ बीमारी होती है। As a health care professional मैंने ये भी देखा था, कई बार लोग आते थे मेरे पास नेक पेन के लिए, बट एक्चुअली होता था कुछ रिलेशनशिप इश्यूज, है ना, उसके कारण नेक पेन हो रहा है, बॉदर कर रहा है, बहुत साल से जा नहीं रहा है। बैक पेन आते थे, होता था कुछ जॉब का स्ट्रेस, एक्चुअली बैक पेन का कोई रीजन नहीं था, ऐसा भी मैंने देखा है। So a mind controls a body, like, and most of the diseases can be cured अगर आप अपने मन पे काम करते हो तो, ठीक है। तो ब्रह्म यज्ञ एक बहुत इंपॉर्टेंट yagya bhavna है कि हमारी ड्यूटी है टुवर्ड्स our scriptures, इनको बचाना, इनको प्रिजर्व करना, इसके बारे में लोगों से बात करना, इसको समझना, पढ़ना और उस हिसाब से जीवन यापन करना, ये हमारी सबसे पहली ड्यूटी है। इसलिए मेरे गुरुजी ने बोला था spiritual growth is our essential duty. अगर कोई नहीं कर रहा है तो वो बहुत बड़ा मिस कर रहा है लाइफ का पार्ट। सेकेंड है देव यज्ञ। देव यज्ञ क्या होता है? देव का अर्थ है भगवान, सीधे सीधे में। तो जीवन में अपना कुछ समय भगवान के लिए समर्पित करिए, मतलब अपने क्रिएटर के लिए समर्पित करिए, अर्थात बैठ के थोड़ी पूजा करिए, मंत्र जाप करिए, प्राणायाम करिए, कुछ तो करिए जिससे आप कनेक्ट विद इन बोलते हैं ना योगा में, you connect within, that's your duty. भूलना नहीं चाहिए कि एक कोई क्रिएटर है जिसने हमको क्रिएट किया है और वो आपके ही अंदर है, उसके तरफ थोड़ा ध्यान दीजिए, टर्न इनवर्ड। इसका मतलब होता है देव यज्ञ, ध्यान दीजिए थोड़ा। पितृयज्ञ, ancestors and older people of society, okay, पूर्वजों के प्रति कर्तव्य, उन्होंने जो इतने सारे अच्छे हमको संस्कार दिए हैं उसको प्रिजर्व करने का कर्तव्य है हमारे पास, उन्होंने हमको अच्छी सीख दी है उसको हमको अपने बच्चों तक पहुंचाना है, वो एक कर्तव्य है हमारा, वो भी yagya bhavna से करना है। ये नहीं कि डांट डपट के बच्चों को सिखाएँ। और बहुत लोग मैंने देखा है कि अपने नेक्स्ट जनरेशन को हमेशा कुछ बोलते रहते हैं, आजकल के तो बच्चे ऐसे हो गए, आजकल के तो बच्चे वैसे हो गए। मुझे अभी एक्चुअली कोई बोल रहा था मेरे जॉब पे कि उसकी मदर उसको बोल रही थी कि तुम्हारा जनरेशन तो ऐसा करता है वैसा करता है, उनको कोई ये नहीं है। तो उसने वापस बोला कि आजकल तो वैसे दादी नानियाँ ही नहीं मिलती जो बच्चों को बैठ के पौराणिक कथा पढ़ाती है, आप क्या कर रहे हो, आप तो अपने मोबाइल में बैठे हुए हो।
सच बात है, आजकल के दादा दादी नानी नानी आज मोबाइल में बैठे रहते हैं ना, उनके पास कहाँ टाइम है कि अपने पोते पोतियों नाती लोग को पौराणिक कथा सुनाए, तो शायद उनको भी नहीं पता है। तो it's the whole society is like that कि आप एक जनरेशन को ब्लेम नहीं कर सकते हैं। अगर आप किसी को ब्लेम करें तो अपने ऊपर देखिए आप क्या कर रहे हैं। हम्म और ऐसा समाज हमारा ये भी है कि हम older people of the society को ध्यान रखें, सबकी ड्यूटी है। नेक्स्ट है मनुष्य यज्ञ। मनुष्य यज्ञ मतलब towards your fellow human beings, मानव जाति के प्रति कृतज्ञता। आप किसी भी क्षेत्र में काम करें, जैसे मैंने पहली बार कहा कि you are working for another human being, इस भावना से काम करिए। अब, अब मुझे नहीं पता जूम बनाने वाले मैंने क्या सोचा होगा, बट आज उसके कारण मेरा इतना भला हो रहा है जैसे मैं आपको कनेक्ट कर पा रही हूँ। थ्रू आउट द वर्ल्ड लोग मुझे सुन सकते हैं, देख सकते हैं, है ना। सो, हम कभी-कभी भूल जाते हैं कि as a humanity we have developed so much, है ना। हमने इतना, um, जैसे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं, have gratitude towards those people who have constructed something for you, your roads, farmers के प्रति, है ना, जो आपके लिए फूड ऑन द प्लेट लेके आते हैं, उनके कारण आपको मिलता है, उनके प्रति थोड़ा ध्यान कर लीजिए कि वो कितना मेहनत करता होगा वो किसान, है ना, फूड को ग्रो करने में। Start appreciating the hard work of general human beings and be ready to help when needed, है ना। इसलिए हमारे कल्चर में एक दान का भी कॉन्सेप्ट है, दान देना चाहिए। देन लास्ट में है भूत यज्ञ। भूत यज्ञ मतलब होता है बाकी सारे प्राणी के तरफ, जैसे <clears throat> आपको ये ग्रेटिट्यूड फील होना चाहिए कि अगर आपके कॉफी में जो दूध है वो शायद किसी गाय के बछड़े को नहीं मिला, इसीलिए आपको मिल रहा है, है ना। मधुमक्खी का मैंने ऐसा सुना था कि अगर बीज डिस्ट्रॉय हो जाएंगे ना मधुमक्खी, तो फिर शायद हम भी खत्म हो जाएंगे, ऐसा मैंने सुना था। पर्यावरण, एनवायरनमेंट को भी स्वच्छ रखना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जड़ पदार्थों के प्रति, है ना, भी हमारी कृतज्ञता होनी चाहिए। पहाड़ के प्रति, नदी के प्रति। अगर हिमालय नहीं होता तो इंडिया में भी पूरा साउथ तक ठंड होती है ना, यहाँ नॉर्थ अमेरिका जैसा। हिमालय के कारण इंडिया का एक पर्टिकुलर वेदर है। नदी के कारण सारे सिविलाइजेशंस होते हैं, फॉरेस्ट के कारण। तो भूत यज्ञ है कि सारे अदर लिविंग बींग्स, जड़ अजड़, सबका ध्यान रखना हमारा कर्तव्य है। It's like a duty for all of us. So if somebody lives a like life like this, will that person have ever time to complain? नहीं ना। तो हमारे ये जो हमारे पूर्वज हैं जिन्होंने ये सब स्क्रिप्चर्स लिखा है, कितना सही प्रिस्क्रिप्शन दिया था लाइफ का। अगर अपनी लाइफ yagya bhavna में जीते हैं तो आपको किसी से कंप्लेन ही नहीं होगा। So a heart which is constantly thanking ना, एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड है, कितना पीसफुल रहेगा वो हार्ट, है ना। तो यही yagya bhavna है। ईश्वर अर्पण बुद्धि एंड प्रसाद बुद्धि, ये क्रक्स है। <clears throat> देखते हैं हमारा नेक्स्ट श्लोका।
सह यज्ञाः प्रज्ञाः सृष्ट्वा, सह यज्ञा प्रजाः सृष्ट्वा, पुरोवाच प्रजापतिः, पुरोवाच प्रजापतिः, अनेन प्रसविष्यध्वम्, अनेन प्रसविष्यध्वम्, एष वोस्तविष्टकामधुक्, एष वोस्तविष्टकामधुक्। सह यज्ञ, हम्म, टुगेदर विद सैक्रिफाइस। तो इसमें ब्रह्मा, प्रजापति मतलब होता है ब्रह्मा जी, है ना। सेकेंड लाइन में देखिए, ब्रह्मा जी ने ये पहले ही उवाच किया था, मतलब बोला था कि मैं लोगों को क्रिएट कर रहा हूँ और साथ में मैं यज्ञ को भी क्रिएट कर रहा हूँ, यज्ञ की भावना को क्रिएट कर रहा हूँ। और थर्ड लाइन में देखिए, क्योंकि ये yagya bhavna तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? ये सैक्रिफाइस से ही तुम्हारा ग्रोथ होगा। Okay, may this sacrifice be a wish fulfilling cow for you. अब ये इसको लिटरली तो समझ लिए, मेटाफोरिकली समझते हैं। What does the offering really mean? अभी 3000 साल पहले, 4000 साल पहले क्या होता था? यज्ञ होता था ना, हवन कुंड में समर्पित करते थे कुछ, और यज्ञ किसी भावना से करते थे, जैसे, अ, वरुण देव को प्रसन्न करने के लिए, बारिश लाने के लिए, या किसी और चीज के लिए, फोर्सेस ऑफ नेचर को अपीज करने के लिए, हाँ, उनको देवता मानते थे, नेचर को पूजा करते थे। तो प्रजापति जो क्रिएटर थे ना, वो बोले कि मैंने तुमको क्रिएट किया है, साथ में ये यज्ञ का रिचुअल भी क्रिएट किया है ताकि तुम इसको एसेंशियल पार्ट ऑफ लाइफ मानो। बट यज्ञ की भावना हमने पहले देखा है, वो दो चीज है ना, ईश्वर अर्पण और प्रसाद बुद्धि। सो yagya was created together with the human beings, मतलब it came as a package. हमको वो yagya bhavna में जीना ही है, क्योंकि that is a natural way of living. अनेना, अनेना बोला है यहाँ पे, अनेना प्रसविष्यते, by this sacrifice you should multiply. Okay, multiply मतलब आपका ग्रोथ होगा, वृद्धि होगी, उत्पत्ति होगी, you will be productive, you will grow, and this yagya will become like a Kamadhenu, wish fulfilling cow for you. जैसे बच्चा हॉस्टल जाता है तो माँ क्या करती है, साथ में अचार पैक कर देती है, कोई चटनी पैक कर देती है, पूड़ी पैक कर देती है ना, उसके साथ में एक पैकेज डाल देती है ताकि वो बच्चे को बाद में मिलता रहे, you know, थोड़ा बहुत, अगर कभी कुछ सब्जी अच्छी भी नहीं लगे हॉस्टल की तो अचार के साथ खा ले। तो उसी तरह हम भी यज्ञ के साथ ही प्रोड्यूस हुए, अब हमारे साथ एज अ पैकेज आया है। ओल्डर डेज में यज्ञ का मतलब क्या होता था, आप अग्नि में कुछ डालिए, तो ऋग्वेदा का पहला, अ, मंत्र है ना, अग्नि मिले पुरोहितम, मतलब मैं अग्नि में समर्पित कर रहा हूँ और अग-, I worship you Agni as a purohit, मतलब अग्नि को हम एज अ पुजारी मानते थे उस समय, उस जमाने में। तो क्या मतलब अग्नि की पूजा कर रहे हैं? अग्नि की पूजा नहीं कर रहे हैं, अग्नि को एज अ मीन्स ले रहे हैं कि हम जो यज्ञ में आहुति डालेंगे वो अग्नि के थ्रू भस्म होके भगवान तक पहुंचेगा, उसकी वो भावना थी। हम्म, Agni is only the messenger. तो यज्ञ की स्पिरिट में ये कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या कर रहे हैं, आप भगवान को ही भेंट चढ़ा रहे हैं थ्रू एनी मीन्स, चाहे वो बच्चे की देखभाल करने वाली माँ हो, आप बच्चे के माध्यम से भगवान की पूजा कर रहे हैं। एक्चुअली आप एक कॉर्पोरेट एम्प्लॉय हैं जो ईमेल भेज रहे हैं, आप वो कंप्यूटर के माध्यम से भगवान की पूजा कर रहे हैं, इस भावना से आपको ये ईमेल भेजना है, है ना। जब पुजारी कोई अनुष्ठान करता है और लाभ प्राप्त करता है तो पुजारी को हम कुछ दक्षिणा देते हैं, राइट। तो उसी तरह आप पुजारी की देखभाल करते हैं ताकि पुजारी आपका मैसेज अच्छे से पहुंचा दे या जो भी, क्योंकि कई बार हमको समझ नहीं आता आजकल, है ना। तो उसी तरह आप ईमेल, आप जानते नहीं है मे बी कंप्यूटर कैसे काम करता है, लेकिन आप उसे थ्रू ईमेल भेज रहे हैं तो आप उसको यूज करके कुछ काम निकालना चाहते हैं अपना, राइट। तो वो भी yagya bhavna से ही करना है, because that computer is just a messenger. वो बच्चा भी आपके जीवन में बस मैसेंजर है। आप बच्चों की जैसे देखभाल कर रहे हैं ना, आप भगवान को भी यज्ञ में आहुति डाल रहे हैं, अपने आप को, अपने आप को डाल रहे हैं। अगर आपने काम yagya bhavna से नहीं किया, ईश्वर अर्पण बुद्धि या प्रसाद बुद्धि से, या वो भावना से ये नहीं किया कि मैं भगवान के लिए कर रहा हूं, तो आपका जीवन भय और असुरक्षा में ही रहेगा। हम्म, मेरी एक सहेली थी, उसने बातों बातों में ऐसे ही कहा कि हम अपने बच्चों के लिए इतना कुछ करते हैं, पता नहीं बच्चे बड़े होके हमारा ध्यान रखेंगे कि नहीं रखेंगे। तो इसमें क्या है, दो बातें, कर्ता अहम, मैं कर रहा हूँ, है ना, I am doing it. आगे भगवान बोलते हैं ना, अहंकार विमूढ़ आत्मा कर्ता अहम इति मन्यते, मतलब वो आपका अहंकार ही बोल रहा है कि मैं इतना कर रहा हूँ, और उसको कर, ऐसा एक्सपेक्ट करने से ही आपका जो कर्म है एज अ मदर, आप अगर कर रहे हैं ऐसा सोच के कि बच्चा मेरे लिए क्या करेगा, तो आगे हम चैप्टर्स में देखेंगे जब डिटेल में वो राजसिक तामसिक पढ़ेंगे, तो उसका आपका कर्म ही तामसिक हो गया, है ना, क्योंकि उसमें अपेक्षा अटैच हो गई, expectation of a future result. तो ऐसे लोग इनसिक्योरिटी और फियर में ही जीते हैं। You could be a seventy year old, आप सत्तर साल के हो सकते हैं, लेकिन आपके मन में हमेशा एक ही थॉट चल रही है, मेरा कौन बच्चा मेरा देखभाल करेगा बुढ़ापे में, मेरी जो देखभाल करेगा उसी को मैं प्रॉपर्टी दूंगा। आपने भी देखा होगा ऐसे लोगों को जो हमेशा इसी भय में रहते हैं, पूरा जीवन भर इनसिक्योरिटी में रहते हैं। क्यों? क्यों उसको स-, ऐसे एज में भी आके, सेवेंटी इयर्स में भी आके उनको ये इनसिक्योरिटी है या भय है कि मेरी कौन देखभाल करेगा? और ऐसा विचार कैसे आता है मन में कि मैं उसी को प्रॉपर्टी दूंगा जो मेरी देखभाल करेगा? कहाँ से आता है ये विचार? क्योंकि उन्होंने पूरे जीवन पर्यंत लोगों के साथ सिर्फ ट्रांजैक्शन किया है, yagya bhavna से काम नहीं किया है। उन्होंने हमेशा ये सोचा है कौन मेरे बारे में क्या कर रहा है।
अगर यज्ञ की भावना से जीवन यापन किया होता तो ये विचार कभी नहीं आता। ऐसा मुझे ना अपने पिताजी से, मेरे फादर से सीखने को मिला था। वो हमारे लिए कर्म योगी ही थे। हम उन पे जितना भी गुस्सा कर लें, उनसे कई बार बात भी नहीं करते थे, उनको परेशान करते रहते थे, जैसे बच्चे करते हैं परेशान बड़े होने के बाद भी, है ना, उनको कई बार उनकी आदतों के लिए हम डांट भी देते थे। बट उनके मुँह से हमने कभी ऐसा अपने बच्चों के लिए मुँह से कभी भी उनके मन से द्वेष की भावना नहीं निकली, नहीं पीठ पीछे जाके हमारी कंप्लेन करना या गॉसिप करना, कभी मैंने उनसे नहीं सुना था। कब, कभी उन्होंने अपने अहम को प्रायोरिटी नहीं दी थी कि मुझे क्या मिल रहा है, कोई मुझे नाश्ता पूछ रहा है कि नहीं पूछ रहा है, कभी नहीं। हमको कितने भी समय कोई भी काम हो, वो हमेशा तत्पर रहते थे हमारे काम के लिए। हनुमान जी के भक्त थे तो शायद राम काज करबे को आतुर में रहते थे, हमारे थ्रू भगवान की आराधना कर रहे थे शायद। उनके मुँह से मैंने कभी ऐसा सुना नहीं कि मुझे किस, कौन बच्चा ज्यादा करेगा या मैं उसको ही प्रॉपर्टी दूँगा, कभी नहीं सुना। हम, हमारे कर्म के लिए ही वो जीते थे एक्चुअली, तो हमारे थ्रू अपनी साधना ही कर रहे थे। मुझे तो कई बार ऐसा लगता है, इसलिए मुझे उनके जाने के बाद कई बार बहुत अनाथ जैसा फील हुआ था। तो ऐसे आप अपनी लेगेसी छोड़ के जाते हैं, तो मैं ऐसा सोचती हूँ कि मैं अगर बच्चों को उनका कुछ भी परसेंटेज भी कर दूँ तो शायद मैं भी कर्मयोगी बन जाऊँ, ऐसा लगता है मुझे। तो चलिए अपना नेक्स्ट श्लोक देखते हैं। देवान् भावयता नेन, देवान् भावयतानेन ते देवा भावयन्तु वः, ते देवा भावयन्तु वः, परस्परं भावयन्तः, परस्परं भावयन्तः, श्रेयः परमवाप्स्यथ, श्रेयः परमवाप्स्यथ। देवान, देवान मतलब होता है भगवान या गॉड्स। हाँ, तो यहाँ पे propitiated the gods by this sacrifice, मतलब हम बेसिकली पहले इसका लिटरल मीनिंग समझते हैं। हम देवताओं को पूजा कर रहे हैं, उनको प्रसन्न करने का प्रयास कर रहे हैं थ्रू this yagya, hmm, so that ये देवता खुश होके वापस हमको कुछ वरदान दें। हम्म, सेकेंड लाइन में may these gods propitiate you. Hmm, propitiating each other मतलब एक दूसरे का हम देखभाल करते हुए भी, करते हुए श्रेय परम अवाप्स्यथ, मतलब you shall gain the highest good. मतलब हम देवता को पूजा करेंगे, देवता हमको वापस वरदान देंगे और सबका ग्रोथ होगा, मतलब विन विन सिचुएशन होगा। तो ब्रह्मा जी ने यहाँ पे परस्पर उन्नति की भावना को उजागर किया है, उसका मतलब समझते हैं डिटेल में। भावयतः Do some nice thing so that you get something nice back, है ना? बोलते हैं जैसा करो वैसा फल मिलेगा। तो आप ये देवता की पूजा करो आपको ये फल मिलेगा, ये देवता की पूजा करो ये फल मिलेगा। लेकिन कई बार लोग इसको लिटरली समझ लेते हैं, है ना, कि जैसे कोई देवता ऊपर बैठा हुआ है और वो आपको दे रहा है, है ना, ये ले लो वो ले लो। आजकल के जीवन में कैसे समझेंगे इसको? वायु देवता हो सकते हैं, धरती माता देवता हो सकती हैं। अगर हम नेचर को रिस्पेक्ट करेंगे, एनवायरनमेंट का ध्यान रखेंगे, प्रकृति भी हमारा ध्यान रखेगी, है ना। अगर हम नेचर में पोल्यूशन फैलाएँगे तो हमारा भी भला नहीं होने वाला है, वो हमको ही होगा, हमको ही रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, एजमा, ये सब होगा। फिर देवता का एक और मीनिंग है, हमारे इंद्रियस को भी देवता बोलते हैं, आंख, नाक, कान, है ना, उनको भी देवता बोलते हैं। अगर हम उनको अच्छे से ट्रीट करेंगे, उनकी देखभाल करेंगे, आंखों को बहुत ज्यादा गलत नहीं दिखाएंगे या देर रात तक टीवी नहीं देखेंगे, तो आंख भी हमारी बुढ़ापे में अच्छा करेंगे ना, जल्दी खराब नहीं होंगे। या फिर आप एक मैनेजर या बिजनेस ओनर हैं, आप अपने एम्प्लॉयज का ध्यान रखते हैं, आपके एम्प्लॉयज भी आपके लिए वैसी भावना से काम करेंगे। लेकिन अगर आप उनके तरफ बोलते हैं अरे मैं इसके साथ कैसे फायदा उठा सकूं, तो वो एम्प्लॉय भी वैसे ही काम करेगा आपके लिए, है ना, घंटे भरने के लिए, वो मन से नहीं करेगा। तो Bhagwat Gita आपको एक अच्छा लीडर बनना भी सिखाती है। हम्म, नेक्स्ट देखते हैं थोड़ा डिटेल्स में, परस्परम भावयन्तः, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये श्रेय परम वाप परम अवाप्सस्थ, थोड़ा प्रोनाउंसिएशन डिफिकल्ट है। इसका ये मतलब है basically when a group of people come together with the attitude of yagya, outcome is always good, है ना। जब लोगों का एक समूह एक यज्ञ के दृष्टिकोण से आता है तो उन मतलब है कि जो उनके अपना टैलेंट्स है जो साथ में पूल करते हैं लोग, है ना, और अपने उपयोग के लिए यूज, अपने एक गोल, हायर गोल के लिए यूज करते हैं। हम्म, they have a higher goal and then it's not egocentric, they come not with a ego but come with a higher goal, all of them. Then what happens? With a spirit of cooperation and spirit of sacrifice, है ना, for the welfare of all, leaving all the personal differences, focus is not on what I get but what I give. मतलब उनका कोई भी कार्य अहंकार से केंद्रित नहीं होता है। ये मैं एक पेशेंट केयर सेटिंग में भी बता सकती हूँ। एक पेशेंट को बहुत सारे डॉक्टर्स या देखते हैं, अगर सारे डॉक्टर्स अपने ईगो में लेके बैठ जाएंगे कि मैं जो कर रहा हूँ वही सही है, टीम का नहीं सुनेंगे, तो we don't have a higher goal. But अगर हमारा हायर गोल है कि वो पेशेंट को बेनिफिट होना है, तो सारे टीम मेंबर्स मिलके काम करेंगे, वेलफेयर, हाँ, उसमें सबका भला होगा। So always have a bigger picture in mind and not work through the egocentric desire. In the spirit of cooperation, सहयोग की भावना से काम करना है और त्याग की भावना से काम करना है। हाँ, थोड़ा मुझे कम सोने को भी मिल गया, बट एक्चुअली मेरा काम तो हो गया है ना, क्योंकि मेरा डेडलाइन आ रहा है, टीम को, पूरे टीम का डेडलाइन आ रहा है। Basically when you come with a, uh, with bhavna of yagya, तो बोलते हैं आउटकम हमेशा अच्छा होता है। Everybody benefits. Agenda is not what I get, इसमें मेरा क्या फायदा है, but what I can give, है ना, मैं कैसे कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ। ये यज्ञ की स्पिरिट है, है ना। बॉडी में ये देख लीजिए, every limb every organ is working in unison, है ना। अगर कोई पत्थर आके आपको हिट करने वाला होता है आंख पे, तो आपका हाथ सामने आ जाता है, है ना। हाथ comes to protect your eye. हाथ तो ये नहीं सोचता है कि अरे मैं क्यों इंजरी लूं, आंख को मरने दो, <laughs> नहीं ना। There's a higher goal, आंख ज्यादा डैमेज होगा, ऐसा हाथ ही वो ले लेता है। तो every limb, every organ, every cell in the body is working with the principle of yagya bhavna. अब हम खाना चबाते हैं, टंग और टीथ का ऐसा कोऑर्डिनेशन होता है कि टंग कभी बीच में आके कटता नहीं रहता है, है ना। इतना सही कोऑर्डिनेशन है। भगवान ने yagya bhavna से कितने अच्छे से बॉडी पार्ट्स को बनाया है। उसी तरह स्टमक में जब फूड जाता है, स्टमक ही फूड को कन्वर्ट करता है, है ना, वो डाइजेस्ट करता है मोस्ट ऑफ it. But वो नहीं सोचता है कि मैं जमा करके रख लेता हूँ थोड़ा खाना मेरे लिए, वो डिस्ट्रीब्यूट कर देता है स्टमक, जाने देता है सब तरफ सारे ऑर्गन्स में, क्योंकि वो जमाखोरी करने लगेगा तो स्टमक को पता है उसका ही भला नहीं होने वाला है, उसी को गैस प्रॉब्लम सब प्रॉब्लम होगी, स्टमक को पता है। तो हम क्यों नहीं समाज में सीख सकते हैं कि जमाखोरी से किसी का फायदा नहीं होता है, स्कैम्स करने से, कोई स्कैंडल करने से किसी का फायदा नहीं होता है। कई बार हेड ऑफ द फैमिली गुस्सा करके एक तरफ बैठ जाते हैं, है ना, कि कोई मेरे बारे में पूछ नहीं रहा है, मुझे नाश्ता मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। या फिर अहंकार में कई बार झूठ मूठ बोल देते हैं, अरे मन है जाने का कहीं पे, बट बोल देते हैं मुझे नहीं जाना है। हाँ, मैं देखती हूँ कौन आ रहा है मुझे मलान मनाने के लिए, है ना। ऐसा भी लोग करते हैं, झूठ मूठ का गुस्सा हो जाएंगे, सास गुस्सा हो जाएगी बहू से, क्या वो देखते हैं बहू मेरे को कितना पूछती है। पेरेंट्स को भी एडिक्शन हो जाता है स्क्रीन का, सिगरेट का, शराब इत्यादि का हो सकता है। महाभारत की स्टोरी में एक बहुत सुंदर स्टोरी आता है, दो ब्रदर्स का, दो भाइयों का। उसमें क्या होता है, एक बड़ा भाई एक छोटा भाई रहता है। तो दोनों अपने माँ बाप के खेत में काम करते हैं और माँ बाप की मृत्यु के बाद वो जो भी खेत में होता है उसका आधा आधा हिस्सा बांट लेते हैं, जो भी प्रोड्यूस होता है। इस तरह से अपना जीवन निर्वाह कर रहे थे। तो छोटे भाई की क्या होती है, शादी हो जाती है, फिर उसके अपने दो बच्चे हो जाते हैं और वो अलग घर में जाने लगता है, but still they continue to divide the produce fifty fifty, है ना। तो बड़ा भाई अकेला था, तो एक बार उसके मन में ये विचार आता है कि मैं तो अकेला रहता हूँ, बट मेरे छोटे भाई के पास तो चार फैमिली मेंबर्स हैं, उसको मेरे से ज्यादा मिलना चाहिए फसल, है ना, प्रोड्यूस ज्यादा मिलना चाहिए। तो अभी जस्ट फसल कट के आई थी, तो उसके माइंड में एकदम से ये विचार आता है, तो इमीडिएटली क्या करता है, अपने गोदाम में जाके जो बचा हुआ जो उसका है उसमें से निकाल के कुछ फिफ्टी परसेंट वो पैक करके बुलक कार्ट से जाने लगता है अपने भाई के गोदाम की तरफ रास्ते में।
ठीक उसी समय वो छोटे भाई के मन में ये विचार आता है कि अरे मेरे पास तो चार लोग हैं मेरे परिवार में, मैं जब बूढ़ा हो जाऊँगा तो मेरे बच्चे हैं मेरी देखभाल करने के लिए, लेकिन मेरा भाई तो सिंगल है, अगर वो बूढ़ा हो जाएगा खेत में काम नहीं कर पाएगा, फिर वो इतना प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा, फिर कितना मुश्किल हो जाएगा उसको, वो काम ही नहीं कर पाएगा, अकेला ही रहता है। मेरे को ऐसा चाहिए कि मैं उसको थोड़ा ज्यादा परसेंटेज दे दूँ, है ना, सेवेंटी फाइव परसेंट उसको जाना चाहिए, मैं सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट रखता हूँ। ठीक उसी समय वो भी अपना एक्स्ट्रा पैक करता है और जाने लगता है। तो दोनों बीच में मिलते हैं एक पगडंडी पे, बोलते हैं अरे तुम क्या कर रहे हो, तुम क्या कर रहे हो। जब दोनों एक दूसरे के भावना को समझते हैं ना, तो दोनों के आंख से अश्रु निकलने लगते हैं। इतना परस्परम प्रेम है। तो यही परस्परम भावयंतः का क्रक्स समझ सकते हैं कि एक दूसरे के बारे में हम क्या सोचें, है ना, कैसे हम दूसरे का लाइफ बेटर बना सकते हैं। कोई बच्चा गुस्सा होकर आपसे बोल भी रहा है कि you are not you are a bad parent या कुछ भी गुस्सा हो रहा है, आप उस बच्चे की भावना को समझें, क्यों वो ऐसा बोल रहा है, क्या उसको हर्ट किया होगा, rather than taking it egoistically, है ना। कोई पेशेंट आता है, मेरे यहाँ बहुत सारे पेशेंट आते थे क्लिनिक में पेन में, कई बार कई बार गुस्सा हो जाते थे, चिल्ला देते थे, तो मैं लिटरली उनको नहीं लेती थी। I think the pen तो जो है ना, अंदर का पेन शरीर का बस मुंह से निकल रहा है, मुझे ऐसे ही लगता था। तो यही होती है परस्परम भावयंता, एक दूसरे के बारे में ध्यान देने की बात होती है। और इसीलिए भगवान बोलते हैं सक्सेस is guaranteed, है ना, श्रेयम परम वापस। तो नेक्स्ट श्लोका देखते हैं, नंबर बारह। इष्टान भोगान हि वो देवा, इष्टान भोगान हि वो देवा, दासयन्ते यज्ञभाविताः, दासयन्ते यज्ञभाविताः। तैर्दत्तान प्रदयेभ्यो, तैर्दत्तान प्रदायेभ्यो, यो भुञ्जते यो भुङ्क्ते स्तेन एव स, यो भुङ्क्ते स्तेन एव स। इष्टान भोगान ही वो देवा। The gods will give desired result. देवता, तो अगर आप सही डायरेक्शन में कार्य कर रहे हो yagya bhavna से, तो बोलते हैं ना, पूरी कॉस्मिक फोर्स, पूरी universe will come and help you with that. Okay, because हम yagya bhavna से ईश्वर को अर्पण कर रहे हैं, ईश्वर हमको वापस वो ब्लेसिंग दे रहे हैं इन रिटर्न। देवताज will shower you with all the blessings when you perform all your actions with karma yoga, yagya bhavna की। और अगर आप देखें, बहुत हाई लेवल पे जाने की जरूरत नहीं, एवरीडे बेसिस पे हमको कितने सारे गुड थिंग्स मिलते हैं लाइफ में।
फॉर एग्ज़ाम्पल कल रात सो के आज आप सुबह उठे, इजंट that a blessing? कितने लोग रात में ही मृत्यु की गति को प्राप्त हो जाते हैं ना, हार्ट अटैक आ जाता है। The first thing when you get up in the morning, thank God I am alive in this body. Hmm not many people wake up. We take things for granted कि हमारे पास कितना अबंडेंस है, है ना? लोग मार्स पे जाने का कर रहे हैं, वो धरती पे भूल जाते हैं कितना अबंडेंस है। इसी को क्यों नहीं सुंदर बनाए और हम तो इसमें भगवान लास्ट में बोलते हैं जो इस एक्शन से नहीं करते, yagya की भावना से नहीं करते ऑफरिंग्स, मतलब सेल्फिश रीजन से करते हैं कि इसमें मेरा क्या भला है। लास्ट लाइन में भगवान बोलते हैं वो थीफ हैं, चोर हैं। <laughs> भगवान ने चोर बोला है ऐसे लोगों को। तो अगर आप सोचिए कि हम अपने आप से ही क्या चुराते हैं, कई बार हम भी अपने आप से चोरी करते हैं, क्या चुराते हैं? कई बार अपना टाइम चुरा लेते हैं ना, सोचते हैं दस मिनट के लिए बैठेंगे सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे या कहीं भी इंस्टाग्राम पे, बैठते दस मिनट हो जाते हैं दो घंटे कई बार। And we stealing our own time. या फिर भगवान ने ये सुंदर शरीर दिया, मान लीजिए जन्म के समय आपके पास सुंदर शरीर है, हम उसकी देखभाल नहीं करते हैं तो शरीर मोटा हो जाता है, डिजीजेज ज्यादा आ जाती हैं। तो हम क्या अपना भविष्य का सेहत नहीं चुरा रहे हैं या अच्छा टाइम नहीं चुरा रहे हैं अपने आप से? Are we not thieves? We are thieves, right, if we don't take care of our own body. क्या हम अपने माता पिता से कुछ चुरा रहे हैं? उनसे सारे रिसोर्सेज ले लेते हैं, फिर ओल्ड एज में उनको बिल्कुल ध्यान नहीं देते, ऐसा करते हैं। मैंने ऐसा भी देखा है कि कई बार बेटियाँ आती हैं मर्सिडीज बेंज से, बट अगर बोलो कि आपके माँ को वॉकर चाहिए तो उनके पास पचास डॉलर भी नहीं होते देने के लिए। ऐसा भी देखा गया है। अगर आप पेरेंट हैं, अगर आपके बेटे बहू अपने फ्रेंड्स के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम बना लिए तो आपको बुरा लगता है क्या थोड़ा सा कि मेरे घर में ही रह के मुझे ही प्रोग्राम का बताया नहीं, अपने दोस्तों के साथ बिजी है, मेरे ऊपर किसी का ध्यान नहीं है। आपका अपने ऊपर ध्यान है? आँख बंद करके देखिए दो मिनट, ऐसा क्यों वैसा क्यों? आप अपने बच्चों को ओन नहीं करते। आपने अपना जीवन जिया, उनको भी अपना जीवन जीने दीजिए। Are we taking everything for granted और we care for people genuinely and not according to मुझे कैसा चाहिए, मुझे क्यों नहीं बताया, मुझे क्यों नहीं इन्फॉर्म किया, मेरा इतना भी महत्व नहीं है घर में रह के, मुझे नहीं किया, ये वो ब्ला ब्ला <laughs> शुरू हो जाता है। एक करियप्पा करके थे, फील्ड मार्शल के एम करियप्पा, उनका बड़ा ही सुंदर स्टोरी है। तो वो I think British India में भी I think field marshal या जनरल थे। और uh, उनका बेटा ना, जब 1965 का वॉर हुआ था इंडिया पाकिस्तान का, तो उनका बेटा पाकिस्तानी आर्मी से कैप्चर हो गया था, एयरफोर्स ऑफिसर था उनका बेटा। तो एक अयूब खान के जनरल थे वहाँ पाकिस्तान में, उन्होंने पूछा नाम क्या है तो उनको पता चल गया ये के एम करियप्पा का बेटा है, क्योंकि वो जो अयूब खान थे, उन्होंने के एम करियप्पा के अंडर काम किया था ब्रिटिश इंडिया में। हम्म ये स्टोरी है। तो उन्होंने करियप्पा को फ़ोन किया, फ़ोन लगाया कि आप बोल दो, मैं आपके बेटे को रिलीज़ कर देता हूँ। But Cariappa refused he said all the soldiers were his son so जैसा बाकी सोल्जर्स के साथ व्यवहार हो रहा है, वैसे ही मेरे बेटे के साथ व्यवहार करिए। Look at the vision of the man the entire nation was his son right ये होती है yagya bhavna. जो नॉन yagya bhavna से क्या जीते हैं? सिर्फ़ अपना काम निकाल लेते हैं, मेरा क्या भला हो रहा है, ये जमाखोरी करने लगते हैं। They'll eventually be never be happy वो सेवेंटी ईयर ओल्ड जैसे भय और असुरक्षा में ही जिएँगे लाइफ लॉन्ग क्योंकि उन्होंने सिर्फ़ ट्रांजैक्शन किया है, अपना जमा किया है। उनको हर रिलेशनशिप से प्रॉब्लम होगा। उनका विजन बड़ा कभी नहीं हो सकता। तो यही है, ये अभी तो हमने शुरुआत की है कर्मयोग के चैप्टर की, बारहवें श्लोक पे ही आए हैं। आगे आगे देखिए क्या क्या मिलता है। बहुत ही सुंदर है ये चैप्टर अपने मन पे काम करने के लिए। इसको वापस देखिए दो बार, तीन बार, एक बार में समझ नहीं आता कई बार। तो आज थोड़ा लंबा हो गया मैं, क्योंकि मैंने बहुत प्रिपरेशन की थी इसकी और नया साल शुरू होने वाला है तो मैंने सोचा एक और वीडियो प्रोड्यूस कर दूँ, क्योंकि समय भी बंद जाता है मेरा कई बार बच्चों में, काम में, इधर उधर you know but मैं ट्राई करती हूँ कि महीने में एटलीस्ट एक दो वीडियो तो बना लूँ, क्योंकि मुझे भी बहुत अच्छा लगता है ये करने के लिए। और आप सुनते हैं और आप मुझे क्वेश्चंस पूछते हैं, बहुत लोग पर्सनली भी मैसेज करते हैं आ, कि अच्छा लगा, तो मैं मुझे भी बहुत संतुष्टि मिलती है। तो आज की सभा यहीं समाप्त करते हैं। हाथ जोड़ लीजिए। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शांति शांति शांतिः। धन्यवाद।